Hello everyone, welcome to my channel. Good morning. ये हो रही है मॉर्निंग का टाइम और ये है संडे का ब्लॉग। संडे के दिन का ब्लॉग है ये, तो आप लोगों को टाइटल थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा। तो काफ़ी लेट से जा रहा है ये वीडियो, क्योंकि मंडे को मैं तृप्ति का बर्थडे का वीडियो अपलोड की थी और मेरा वीडियो हमेशा वन डे गैप करके आता है, तो जिस वजह से ट्यूसडे गैप हुआ और वेडनेसडे को फिर मैं ये वीडियो डाल रही हूँ, इसलिए ये वीडियो थोड़ा सा लेट जा रहा है। तो ये वही संडे की क्लीनिंग चल रही है। ऐसे तो डेली ही क्लीनिंग होती है, लेकिन संडे की क्लीनिंग थोड़ा सा तो ज़्यादा हो ही जाता है और मेरा तो और ज़्यादा हो गया क्योंकि फ्राइडे को बर्थडे था, तो बर्थडे के दिन तो हो इतना कुछ ऑयली खाना बना होना, तो इस वजह से भी, और सैटरडे को मेरी तबीयत बिगड़ गई, जिस वजह से सैटरडे को मैंने कोई काम ढंग से उतना नहीं किया था, बस जितनी ज़रूरी थी उतनी ही मैंने काम किया, झाड़ू लगाया था, पोछा कुछ नहीं किया था। यहाँ तक कि तानिया तृप्ति को मैंने स्कूल भी नहीं भेज पाई थी, मेरी तबीयत इतना ज़्यादा ख़राब हो गया था, जिस वजह से उस दिन मेरी कोई साफ़ सफाई नहीं हुई। हो रही है संडे को तो डबल हो गया, संडे क्लीनिंग अलग और ऐसे उस दिन का अलग, तो ज़्यादा ही कुछ काम बढ़ गया था आज। और यहाँ देखिए तृप्ति पढ़ाई कर रही है, करीबन साढ़े आठ बज रहा था। तानिया ना पढ़ाई की उठ उठी थी सुबह, वो पढ़ाई वढ़ाई करके और फिर ये साढ़े छः बजे मैं उठाई थी, फिर थोड़ा सा रेस्ट कर रही थी, नींद आ रहा था, तो मैं बोली ठीक है कर लो। और तृप्ति यहाँ पढ़ाई ब्रश वगैरह करके वो बॉर्नवीटा वगैरह पी ली और पढ़ रही है यहाँ पे। और तानिया मैं उठा दी कि अब तुम उठ जाओ अब भी, और फिर तुम भी नहा लो और पढ़ाई करने बैठो। तो बस यहाँ पे उठा दी मैं इसको, तानिया का ये भी उठ जाएगी। और यहाँ तृप्ति कर रही है पढ़ाई और मैं भी यहाँ पे लगा रही हूँ पोछा। तो बस यही है इस समय। और आज तो लेट भी काफ़ी हो चुका था क्योंकि आज मैं उठी भी बहुत लेट से थी, तो बच्चे लोगों को लगी थी भूख, तो आज बच्चे लोगों ने खुद ही ब्रेकफास्ट बनाया है। तो आप लोग आगे वीडियो में देखिएगा, बच्चे ने ना मेरा तानिया ने खुद ही ब्रेकफास्ट बनाया था और बोली मम्मी तानिया स्पेशल रेसिपी है ये। तो आप लोग भी देखिएगा तानिया स्पेशल रेसिपी कैसा है, और अच्छा लगेगा तो ट्राई भी ज़रूर कीजिएगा। हमेशा तो आप मेरा रेसिपी देखते हैं, इस बार आप मेरी बेटी के हाथ का रेसिपी देखिएगा। तो यहाँ देखिए, तो ये ना मैं वीडियो नहीं ले रही थी, मैं चली गई थी नहाने। मैं इस समय नहीं तृप्ति बना रही थी वीडियो, मैं तो नहाने चली गई थी, कपड़ा वगैरह धोना था, वॉशरूम सब साफ़ करना था, मुझे तो काफ़ी टाइम लगने वाला था, करीबन एक घंटा से ऊपर। इन लोगों को भूख लग गई थी क्योंकि टाइम हो गया था, करीबन दस बज गया था, जिस वजह से। तो तानिया क्या गार्लिक ब्रेड आप लोग जानते ही होंगे, तो ये बना रही थी गार्लिक ब्रेड नहीं, गार्लिक ओनियन ब्रेड, और अपने स्टाइल में बना रही थी। इसने क्या किया था, लहसुन प्याज भुना था, उसमें डाला था मैगी मसाला, मिर्ची पाउडर, नमक, ये सब डाल के उसने स्टफिंग तैयार किया। उसके बाद उसने ब्रेड में मेयोनीज़ लगाया, पिज़्ज़ा सॉस लगाया और वो स्टफिंग डाल के वो दूसरा ब्रेड का स्लाइस को उसके ऊपर से डाल के ये देखिए ये चार बनाई है। और जिस कढ़ाई में उसने स्टफिंग तैयार किया था उसी कढ़ाई में ये ब्रेड को सेक रही है, ताकि उसके जो मसाले लगे हुए हैं कढ़ाई में वो इसमें अच्छे से लग जाए।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है संडे और ये है sunday vlog. तो मॉर्निंग का क्लीनिंग सब हो गया, वो तो आप लोगों ने देखा ही वीडियो में। तो मैंने ज़्यादा झाड़ू से नहीं स्टार्ट किया था, सीधा पोछा स्टार्ट किया था, जबकि आज तो काफ़ी ज़्यादा काम हो गया था। और आज मैं लेट भी उठी, मैं ना एक दिन पहले सोची कि आज जल्दी उठ जाऊंगी और जल्दी काम ख़त्म करूंगी, लेकिन कुछ ऐसा हुआ कि मैं जल्दी उठ ही नहीं पाई। कि कल रात में सोते सोते दो बज गया और दो बजने के कारण आज मॉर्निंग में साढ़े छः बजे उठी थी। तानिया को मैंने उठाया पढ़ने के लिए, मैं खुद नहीं उठी, खुद फिर दोबारा सो गई। उठी उठी साढ़े सात बजे। अब लेट से उठो तो सारा काम लेट से होता है और ऐसे भी आज का काम ज़्यादा होता है। और आज का काम और भी ज़्यादा मेरा इसलिए था कि जब मेरा नॉनवेज बनता है ना जिस दिन, तो उसके नेक्स्ट डे ना काफ़ी ज़्यादा काम हुआ था, सारा सफाई सब कुछ करना, उसके बाद में हेयर वॉश करते, नाखून वगैरह साफ़ करना, इतना हो जाता है। इसलिए नॉनवेज मुझे पसंद नहीं आता बनाना, लेकिन खैर जब बनाते हैं तो करना ही पड़ता है, तो वही है इसलिए। और पता है मतलब फ्राइडे को तृप्ति का बर्थडे था, उस दिन नॉनवेज बना। सैटरडे को मैं काम करती, लेकिन मेरा ना फ्राइडे को ही नाइट में हल्का तबीयत ख़राब हुआ और सैटरडे को तो बहुत ज़्यादा ही तबीयत ख़राब हो गया। मैं तृप्ति को स्कूल भी नहीं भेज पाई और मतलब ज़्यादा कुछ भी काम नहीं किया, कोई से झाड़ू लगा के छोड़ दिया, कोई सफाई नहीं, कुछ भी नहीं, बस जितनी ज़रूरत भर काम थी ना बस मैंने उतना ही किया था, उससे ज़्यादा कुछ नहीं किया। और सारा काम जो हो गया वो आज डबल हो गया संडे को, जिस वजह से एक तो लेट से उठी, ऊपर से काम भी डबल, आज काफ़ी लेट हो गया। ब्रेकफास्ट भी देखा अपने बच्चों ने खुद ही बनाया है और मेरे लिए भी रख दिया है, देखती हूँ जाके क्या रखा है, क्योंकि आज वॉशरूम वगैरह भी सब साफ़ करना था, पूरा घर के जाले वगैरह सब साफ़ किए हैं, वो अच्छे से आज क्लीन किए है, लेकिन वही मैंने उतना वीडियो में नहीं दिखाया है, बस पोछा से मैंने शुरू किया वीडियो। तो बस अब जाती हूँ मैं भी ब्रेकफास्ट करने। देखे तानिया ने क्या स्पेशल, बोले मम्मी मैं तानिया स्पेशल रेसिपी आज बना है, तो मैं भी देखूँ तानिया स्पेशल रेसिपी खा के कैसा लग रहा है, टेस्ट करके देखती हूँ। बना के मेरे लिए भी रखी हुई है, लेकिन मैं सोचे पहले वीडियो स्टार्ट कर देती हूँ, पूजा पाठ सब करके मैं पहले आप लोगों से वीडियो स्टार्ट की हूँ, आप लोगों से बात करने आई। चलो फेस टू फेस थोड़ा बातें कर लेते हैं, फिर अब जाती हूँ मैं ब्रेकफास्ट करने, देखती हूँ कैसा बना है, उसके बाद फिर लंच बनाऊंगी, क्या बनाऊंगी पता नहीं। ऐसे तो आज के दिन नॉनवेज लंच बनता है, लेकिन ना आज मैं नहीं नॉनवेज लंच बनाऊंगी क्योंकि फ्राइडे को ही बना था, इतना जल्दी जल्दी कौन बनाता है और इतना मुश्किल से तो सारी घर की सफाई की हूँ मैं, इसलिए कुछ वेज ही बनाऊंगी। गर्मी बहुत है, इतना नॉनवेज ठीक नहीं लगता है, लेकिन अब क्या बने वेज में बनाऊंगी ये तो पता नहीं, देखते हैं क्या बनाती हूँ। तो फिलहाल तो पहले मैं ब्रेकफास्ट कर लेती हूँ।
और आप लोगों से बातें करने के बाद मैं यहाँ आ गई किचन में अपना नाश्ता लेने के लिए। तो तानिया ने सेक के रखा है, लेकिन इसे मतलब ठीक से नहीं सेका था, हल्का हल्का सेका था ताकि मैं इसको दोबारा गर्म कर सकूँ। ज़्यादा सेक देती तो फिर जल जाता ना गर्म करने में। तो मैं तवा पे ना इसको फिर अच्छे से दोबारा एकदम क्रंची सा सेक लिया मैंने इसको। यहाँ मैं लेके आ गई हूँ ब्रेकफास्ट करने। बच्चे यहाँ पे तृप्ति का पढ़ाई ख़त्म, अब मोबाइल में घुस गई है वो और तानिया पढ़ाई कर रही थी। मैं तानिया को बोली कि एक नंबर बनाया तानिया, तो तानिया खुश, वो अपने आप में प्राउड फील कर रही थी। सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था खाने में। मैं नया नया अपना तरीका से बनाई थी ये, तो एक अच्छा लग रहा था। क्या पिज़्ज़ा सॉस मेयोनीज़ वगैरह सब डाल के, प्याज वगैरह, मतलब अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा लगा खाने में। तो तानिया बोली मुझे फिर से टेस्ट कराइए। तो होता है ना मम्मी खाएगी तो बच्चे सामने तो थोड़ा बहुत तो खा ही लेते हैं। तो बस वही दोनों जन थोड़ा थोड़ा इसमें से खा रहे हैं। और यहाँ पे तृप्ति मुझे नींबू पानी दे गई है, तो आज तो मैं बहुत खुश, इसलिए कि देखो मॉर्निंग से तो पूरे काम में लग गई, काफ़ी ज़्यादा काम था, तो मैं सारा काम ख़त्म की, कपड़े वगैरह भी बहुत सारे सब कुछ मैं धुली, मतलब सारा काम ख़त्म करने के बाद आए तो मुझे बना बनाया नाश्ता मिल गया। हमेशा तो खुद बनाना पड़ता है, लेकिन आज बना बनाया नाश्ता मिल गया ना, मज़ा आ गया। मतलब तानिया ने बनाया था नाश्ते में वही गार्लिक ऑनियन ब्रेड, और तृप्ति बनाई थी नींबू पानी।
मैंने दोनों बेटी ने मिल के बनाया नाश्ता आज का और वही मैं मैं अभी कर रही हूँ नाश्ता और नींबू पानी। मज़ा आ गया, मतलब बहुत अच्छा लगा, ऐसा बना बनाया अब मिल जाए कहीं खटके आने के बाद तो क्या और चाहिए ही। तो बस हो गया यहाँ पे मेरा मतलब नाश्ता वास्ता। अब मैं जाऊँगी थोड़े से बर्तन जो नाश्ता के हो गए वो सब मैं क्लीन, क्योंकि तानिया ने बर्तन तो नहीं धुला है, वो सब मैं धोऊँगी और उसके बाद फिर मैं लंच की तैयारी करूँगी। तो सब बर्तन धुलने के बाद सब्ज़ी वगैरह कट कर लिया है और अब मैं यहाँ पे किचन में खाना बनाने के लिए आई हूँ। भिंडी की सब्ज़ी सूखी वाली मसाला वाली बनेगी। और यहाँ पता है मोबाइल में मतलब वीडियो लगा रही थी किसी का, तो मैं ऐसा ही करती हूँ, यदि मैं किचन में काम भी करते रहती हूँ, जिसका वीडियो मुझे देखना होता है तो मैं लगा के यहाँ पे देख सकती हूँ तो देखती हूँ, नहीं तो तेज़ करके सुनते रहती हूँ। उतना जल्दी मैं सोचूंगी मैं आराम से बैठूँ और बाद में सबका वीडियो देखूँ तब तो फिर तो वीडियो देखना हो ही नहीं पाएगा। तो मैं किचन में काम भी करते रहती हूँ और अपने फ्रेंड्स का वीडियो भी वॉच करते रहती हूँ। बस इसी तरह से मेरा चलते रहता है। तो मैंने लगा के साइड में टेबल पे रख दिया था और मैं यहाँ पे क्या की हूँ, सरसों तेल में थोड़ा सा गर्म करके भिंडी को जो है उसको मैं नमक दे के और उसको मैं थोड़ा सा फ्राई कर लूँगी। और यहाँ दाल देखिए वो बन चुका है। और ये तृप्ति भी नहा के अभी तक आ चुकी थी, कंघी नहीं कर रहे थे, मैं इसको बोल रही हूँ कंघी करो तो वो ऐसे ऐसे नाच रहे, वो बोली नहीं इसका तो यही काम है, दिन भर इधर उधर फुदकना धरना यही करते रहती है हर समय। बोली नहीं मम्मी मैं कंघी नहीं करूँगी। मैं बोला क्यों कंघी नहीं करेगी, मैं डांट रही हूँ कंघी लेके आओ मैं कर देती हूँ। नहीं मैंने अच्छे से कर लिया अब मैं नहीं करूँगी। उसे कंघी करना नहीं आता, टेढ़ा मेढ़ा कर लेती है कि मानती नहीं है। लास्ट में मैं छोड़ दी कि चलो ठीक है जाओ, मैं कितना ही बोलूँ मानेगी नहीं वो, तो लास्ट में मैं ही छोड़ दी, ठीक है जैसा मन वैसा करो। तो वो टेढ़ा मेढ़ा जैसा मन था वैसा उसने कंघी कर लिया था। तो मैं गुस्सा हो रही थी तो मुझे यहाँ पे देखिए वो मनाने आएगी। मैं जब गुस्सा जो ज़्यादा हो जाऊँगी ना तो इसी तरह से उसका प्यार आने लग जाता है। तो ये देखिए बोले मम्मी देखिए कितना अच्छा से कंघी की हूँ मैं, तो क्या अच्छा से करेगी, जैसे तैसे की थी मैं भी छोड़ दी, चलो ठीक है बाद में ढंग से कर दूँगी। और यहाँ देखिए भिंडी फ्राई हो चुका है, यहाँ मैं निकाल ली। और इसके बाद जो हुआ ना वो आप देखिए। <laughs> मुझे सब्ज़ी बनाना था ना, मैं देखिए रूम में आ गई। मैं रूम में क्यों आई हूँ, मुझे सब्ज़ी बनाना चाहिए था, तो मैं रूम में अभी आई हूँ। देखिए यहाँ पहले मैं क्या की हूँ, अलमारी में से घड़ी निकाली हूँ, क्योंकि ये ना उस दिन डेकोरेशन के टाइम में घड़ी निकाल दी थी और मेरा बार बार ध्यान घड़ी पे जाता था, वहाँ पे बैलून टंगा रहा था, मुझे बहुत दिक्कत होती थी। और यहाँ मैं जो बैलून हटाई तो उसे थोड़ा सा मैं थोड़ा सा रेस्ट कर रही हूँ, तो सोची मैं सब्ज़ी बनाना छोड़ के रेस्ट क्यों कर रही हूँ। तो वीडियो बने रहिए, आगे आगे आपको पता चलेगा कि मैं यहाँ पे सब्ज़ी बनाना छोड़ के अगर रेस्ट क्यों कर रही हूँ। और यहाँ पे थोड़ा सा पता है मैं क्या दिखा रही हूँ कि जो पाँच पाँच के बैलून जो उसने तानिया ने टक किया था ना, तो वो टक करने वाला मैंने मीशो से मंगवाया था, इससे बहुत अच्छा सा हो जा रहा था। और थोड़ा सा मैं बैलून के साथ खेल ली और फिर यहाँ देखिए मैं किचन में आ गई हूँ पहलवानी करने। इतना भारी है सिल पाटी, जिसको मैंने जो उठा के लाई और इतना गंदा था ये, अच्छे से मैं इसको धो रही हूँ। मैं सिल पाटी में पीसूँगी क्योंकि देखिए मिक्सर ग्राइंडर के जार में रखा हुआ था ये मसाला, लाइट आई नहीं, लहसुन सरसों मिर्ची जीरा इसका पेस्ट मैं यहाँ बना रही हूँ, तो आई नहीं तो मैं क्या करूँ, फिर मुझे तो मसाला पीसना ही था। तो मैं सील पाटी मसाला पीसी, और नहीं पीसती ना तो आज तो खाना मतलब सब्जी बनता ही नहीं, क्योंकि शाम को पाँच बजे लाइट आया था, तो मुझे फिर इस सील पाटी का सहारा लेना पड़ा। आज पूरी तरह से देसी स्टाइल भिंडी मसाला सब्जी बनने वाला है, मतलब मसाला भिंडी बनने वाला है।
तो फिर ये मतलब इस मेरे पूरे वीडियो में, चैनल में जितने वीडियो होगा ना, एक भी वीडियो में किसी ने भी इस तरह सिल पाटी में पीसते हुए नहीं देखा होगा। मैंने वाकई में कभी किसी वीडियो में पीसा ही नहीं, कभी ज़रूरत ही नहीं हुआ, क्योंकि जब लाइट नहीं रहता था बहुत देर तो मैं भुजिया बना लेती थी या तो फिर मसाला को कूट के कर लेती थी पाउडर मसाले। लेकिन ये भिंडी सब्जी है ना, इसमें कूट के नहीं कर सकते, इसमें मुझे सरसों का पेस्ट बनाना था, जो उसे मसाला पेस्ट करके वो सरसों का तो पाउडर नहीं है, तो इसलिए मुझे इसके लिए मसाला पीसना ही था। मैं वेट की नहीं आया, आज काफ़ी लेट हो रहा था, तो फिर मैं सिलपाटी मसाला पीस दिया। एकदम देसी स्टाइल masala bindhi बन रहा है ये। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी। और देखिए यहाँ मेरी सब्जी बनके भी तैयार हो गई। इस सब्जी में मैं पानी बिल्कुल भी नहीं देती हूँ, ये ना बस मसाला जो होता है ना उसमें ही एकदम लो फ्लेम में ही ये पक के तैयार होता है मसाला भिंडी। और उस इस सब्जी में मैं जो मसाला यूज़ करती हूँ वो भी लहसुन, जीरा, मिर्ची, सरसों बस। और पाउडर मसाले में हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर बस मैंने यही दिया था। इस तरीके से मैंने भिंडी सब्जी बनाया। देखिए कितना यम्मी एंड डिलीशियस लग रहा है। तो ऐसे तो भिंडी सब्जी बहुत तरीके से बनता है। अब तो सीज़न स्टार्ट हुआ है तो अभी यहाँ सब लोग कितना तरीके का भिंडी सब्जी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और ये सब्जी ना मेरे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तृप्ति को भी बहुत पसंद है, तो इसलिए ये सब्जी मैं बनाती हूँ। और ऐसे भिंडी सब्जी बहुत तरीके से बनता है, बेसन डाल के भी बनता है, तो वो सब मैं धीरे धीरे फिर मैं आप लोगों से शेयर करूँगी। और उसके बाद यहाँ पे मैं कर रही हूँ किचन की क्लीनिंग। तो आज के खाने में बस वही था, दाल चावल भिंडी की सब्जी बनाई थी मैं। तो देखिए यहाँ पे किचन क्लीन करने के बाद मैं फिर थोड़ा सा रेस्ट की और उसके बाद मैं खाना निकाल रही हूँ। लाइट अभी तक नहीं आई थी, लाइट आते थे शाम का पाँच बजे, मैं वेट करती थी तो आज खाना बनता ही नहीं। तो बस हम लोग कर लेते हैं लंच यहीं पे और मैं साथ में करती हूँ वीडियो को एंड और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट ब्लॉग में न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।